bollywood में संबंध बनना और टूटना काफी आम बात है। बी टाउन के गुजरे जमाने की बात करें तो कई ऐसी जोड़ियां भी हैं जिनकी विवादित शादियों ने और अफेयर्स ने खूब सुर्खियां बटोरी थी।
तोड़ कर दिल मेरा ए मेरे हमनशी।
इन्हीं में से एक है बॉलीवुड के ही मैन कहे जाने वाले अभिनेता धर्मेंद्र। धर्मेंद्र जो बॉलीवुड के सबसे रोमांटिक छवि वाले हीरो माने गए हैं, जिनके अफेयर्स की जितनी गिनती करें उतनी कम है। जब धर्मेंद्र ने बॉलीवुड में एंट्री की थी तो वो पहले से ही शादीशुदा थे। इसके बावजूद आ, उनका अफेयर मीना कुमारी संग भी खूब सुर्खियों में था। मीना भी पहले से ही शादीशुदा थी। इसके बाद धर्मेंद्र का दिल ड्रीम गर्ल यानी हेमा मालिनी पर आ गया।
आंखों की इस गली में है एक शराब खाना।
हेमा संग उनकी जोड़ी ऐसी जमी कि वो पहली पत्नी को तलाक दिए बगैर ही उनसे दूसरी शादी कर लिए। बताया जाता है कि जब धर्मेंद्र ने प्रकाश कौर से कहा था कि वो हेमा मालिनी से शादी करना चाहते हैं तो प्रकाश ने उन्हें नहीं रोका था। लेकिन यह बात तो स्वाभाविक है कि कोई भी पत्नी अपने पति को किसी दूसरी औरत के साथ कैसे देख सकती है। प्रकाश अच्छे से जानती थी कि अगर वो धर्मेंद्र को मना करेंगी तो वो मानेंगे नहीं। उन्होंने हेमा से शादी कर ली।
शहर में चर्चा है, आहा शहर में चर्चा है।
खैर, ये सिलसिला अभी थमा कहां था। हेमा के बाद धर्मेंद्र का दिल अपनी को स्टार अनीता राज पर आ गया। अनीता राज से अलग होकर धर्मेंद्र के अफेयर्स के किस्से तो नहीं सुनने को मिले, लेकिन उसके बाद उनकी जोड़ी राखी और आशा पारेख संग भी खूब जमी। आशा संग भी धर्मेंद्र का अफेयर तो नहीं था, लेकिन जोड़ी खूब पसंद आई। आशा ने शादी ही नहीं की। आशा पारेख डायरेक्टर नासिर हुसैन के प्यार में थी, लेकिन नासिर पहले से ही शादीशुदा थे, इसलिए यह रिश्ता आगे नहीं बढ़ सका।
यही अच्छा है अपना गम।
साल 1965 फिल्म पूर्णिमा में धर्मेंद्र को मीना कुमारी के अपोजिट साइन किया गया था। धर्मेंद्र उस दौरान इंडस्ट्री में नए थे और मीना कुमारी उस वक्त सबसे फेमस एक्ट्रेस थी। इस फिल्म के दौरान दोनों एक दूसरे के करीब आ गए थे।
उस वक्त मीना ने कलाम अमरोही से शादी की थी, लेकिन दोनों का वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं चल पाया। मीना धर्मेंद्र से दिल लगा बैठी थी, लेकिन धर्मेंद्र लंबे समय तक मीना के साथ बंधन में नहीं रहे। धर्मेंद्र मीना कुमारी से अलग होकर हेमा मालिनी के प्यार में पड़ गए और हेमा से धर्मेंद्र का प्यार इस कदर गया, इस कदर हुआ कि दोनों ने शादी के लिए धर्म परिवर्तन तक कर लिया था। हेमा और धर्मेंद्र की दो बेटियां हुई, ईशा देओल और अहाना देओल। हालांकि धर्मेंद्र की पहली पत्नी से भी चार बच्चे थे, सनी देओल, बॉबी देओल, अजीता और विजेता। हेमा मालिनी से शादी के बाद धर्मेंद्र फिल्म नौकर बीवी का कर रहे थे। इस फिल्म में उनके साथ अनीता राज थी और काम करते करते धर्मेंद्र और अनीता राज एक दूसरे के इतने करीब हो गए, दोनों के रोमांस के चर्चे उन दिनों खूब सुर्खियों में थे। लेकिन हेमा के विरोध के बाद धर्मेंद्र अनीता से अलग हो गए। बाद में अनीता ने सुनील हिंगोरानी से शादी कर ली और उनके साथ उनका एक बेटा भी हुआ। अब इस बेटे की अनीता ने शादी कर दी है। और यहां तक ही नहीं, धर्मेंद्र की जोड़ी एक जमाने में राखी के साथ भी खूब चर्चे में थी। हालांकि राखी संग धर्मेंद्र का रोमांस नहीं था, लेकिन जोड़ी दर्शकों ने इतनी पसंद की। राखी की बात करें तो राखी ने पहली शादी उन्नीस में अजय विश्वास से की थी, लेकिन 1965 में तलाक ले लिया था। इसके बाद राखी गुलजार संग शादी के बंधन में बंधी। राखी और गुलजार की एक बेटी भी हुई, मेघना गुलजार। हालांकि राखी और गुलजार की शादी भी टिकी नहीं और दोनों बिना तलाक दिए ही एक दूसरे से अलग हो गए। खैर, रोमांस के देवता कहे जाने वाले धर्मेंद्र की लव स्टोरियों की जितनी बात करें उतनी कम है। यहां तक कि अपने बेटे की गर्लफ्रेंड को भी किस कर लिया था।
मैं तो नहीं तोड़ूं तेरे प्रेम धागे रे तेरे।
उन दिनों बॉलीवुड में बवाल मच गया था। जी हां, यह किस्सा है 80 का, जब सनी देओल और डिंपल कपाड़िया के लव अफेयर की खबरें हर तरफ थी। इस दौरान धर्मेंद्र ने डिंपल के साथ एक फिल्म की थी जिसका नाम था दुश्मन देवता। यह कोई बहुत बड़ी बजट की फिल्म नहीं थी। धर्मेंद्र का करियर खत्म होने की कगार पे था और ऐसे में वो बतौर हीरो फिल्मों में आते थे। अपने से काफी उम्र छोटी जो एक्ट्रेस होती थी उनके साथ फिल्में करते थे और डिंपल कपाड़िया के साथ भी उन्होंने काफी फिल्में की थी। इसमें से एक फिल्म थी दुश्मन देवता। इस फिल्म में उन्होंने डिंपल के साथ किसिंग सीन किया था और उसके बाद बवाल मच गया था। डिंपल को भी नहीं पता था कि इस फिल्म में धर्मेंद्र के साथ उनका कोई किसिंग सीन भी है।
फिल्म की शूटिंग चल रही थी, डिंपल को बताया भी नहीं गया था कि धर्मेंद्र उनको किस करने वाले हैं। अचानक कैमरा रोल हुआ और धर्मेंद्र ने उनको किस कर दिया। यह सीन ट्रिक करके फिल्माया गया था। इसके बाद जब डिंपल को इसकी खबर लगी कि उनका और धर्मेंद्र का इस फिल्म में किसिंग सीन होने वाला है, तो वो बहुत नाराज हो गई। उन्होंने बहुत कोशिश की कि इस सीन को हटवाया जाए, लेकिन जो फिल्म के मेकर्स थे उनका मानना था कि यह सीन हिट होने वाला है, और हुआ भी। फिल्म से उस सीन को नहीं हटाया और नाराज डिंपल ने उस फिल्म में डबिंग तक नहीं की। और तभी मुझे लगता है कि इन सभी रंगीन कहानियों की वजह से धर्मेंद्र सभी के दिलों में बसते हैं।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।